हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे ही होंगे। तो अभी सुबह का ना साढ़े छः पौने सात के लगभग हो रहा था। ये ऑफिस के लिए तैयार हो चुके हैं और हम लोग आ चुके हैं यहाँ नए वाले रूम पर। और जिया स्कूल के लिए तैयार हो रही है और देख रहे हैं आप लोग कि बेड भी लग चुका, कूलर भी लग चुका। तो जितना आप लोगों के लिए ये सरप्राइज़ था ना, उतना मेरे लिए भी था, क्योंकि मुझे भी नहीं पता था कि यहाँ पर ना बेड और कूलर वूलर सब कुछ लग चुका है। जिया भी यहाँ पे तैयार हो रही है, बाल और झाड़ रही है। वहाँ से निकली थी ना तो बस नहा के ही हम लोग, जैसे जिया नहा के ही बस आ चुकी थी क्योंकि लेट हो रहा था। और फिर आज ना मेरे पास काम भी यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा ही लग रहा था, क्योंकि ये लोग ना नाश्ता भी नहीं किए थे, जिया का लंच बॉक्स भी नहीं बनाए थे। तो ये लोग बोले ना वहीं चल के बना लेना और ये भी थोड़ा सा अपना काम वाम कर लेंगे। तो बस यहाँ पर झोला वोला लेकर आ गए, ये रोज़ का है। और आज ना कुछ इसमें राशन भी लेकर आए। और जब यहाँ पे आए तो मेरे लिए एक और सरप्राइज़ रखा हुआ था, तो वो अभी आप लोगों को आगे दिखाते हैं, अपने आप आप लोग समझ जाएंगे, ठीक है। तो ये जो राशन का सामान है ना, ये हम कल शाम को ही, जैसे कि याद था कि क्या-क्या सामान अभी नहीं है, तो धीरे-धीरे ही ऐसे ना सामान भरेंगे। तो आलू <laughs> प्याज और सब कुछ लेकर आए थे, साथ में लेकर आए थे परवल, क्योंकि जिया के लिए ना हम आलू परवल की सब्जी बना ही रहे थे। तो फिर हुआ कि यहाँ पे तो हम यहाँ पे लेकर आ गए, टाइम बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ज़्यादा लेट हो गया आने जाने में, क्योंकि घूम के आना पड़ता है ना, तो इसीलिए थोड़ा सा टाइम भी लग जाता है। सॉस जो कल आया था राशन में, तो बाकी जो है वो भर दिए थे बॉटल में, और थोड़ा सा बचा के लेकर आए थे ताकि यहाँ पे भी रख देंगे कि मान लीजिए कभी अगर जिया का मन कर गया, कुछ ऐसा बन गया तो थोड़ा सा होना चाहिए। तो मैं इस सरप्राइज़ की बात कर रही थी। तो ये जो झोले में बोरे में जो है ये राशन है, इसमें आटा, चावल, तेल ओल सब कुछ है। ये ना राशन लाके यहाँ पे भी रख दिए थे, जबकि मेरे पास ऑलरेडी राशन था, लेकिन ये हमको बताए नहीं। तो यहाँ पे हम इनके ऊपर गुस्सा आ रहे थे, इसीलिए जब हम सुबेरे ना आटा लेकर आ रहे थे ना, तो ये हमको मना कर दिए, बोले कि आटा लेके मत जाओ और आटा वहाँ पे है, हम ला के रख दिए। तो मुझे लगा कि शायद एक दो किलो ला के अपना रख दिए होंगे, लेकिन जब देखे तो फिर इनके ऊपर गुस्सा आ रहे थे, लेकिन कोई फ़ायदा ही नहीं है गुस्सा आने से। तो यहाँ पर जल्दी जल्दी से सब्जी एक तरफ चढ़ा चुके हैं और चलेंगे पूड़ी बना देंगे हम। तो आज बड़ी खुश खुश से पूरा तैयारी कर रहे थे, लेकिन अभी बाद में आप लोगों को पता चलेगा कि जो सबसे बड़ा वाला जो बम था ना, वो एंड टाइम पे ही फट गया। और जिया नाश्ता भी करके नहीं गई, और फिर जल्दी जल्दी उसको जो लंच बॉक्स जो जैसा बना वैसा बना के उसको दे दिए थे, और फिर बिस्किट खा के गई। और अभी इसके बैग में से ना लंच बॉक्स निकल रहा है, क्योंकि इसका हमेशा का आदत है कि जब आती है स्कूल से ना तो उसके ध्यान ही से उतर जाता है कि इसको लंच बॉक्स भी निकालना है।
तो यहाँ पे ना रिफाइंड नहीं था तो रिफाइंड हम एक अपने साथ लेकर आए थे। तो रिफाइंड ये भी लेकर आए तो वो पड़ा ही रहेगा जब ज़रूरत। तो यहाँ पे आज बनेगा पहली बार ना पूड़ी, जैसे कि उस दिन भी हम लोग आए थे ना तो जिया का मन था पूड़ी खाने का, या तो चिप्स तलने का, या तो कुछ तो उस दिन रिफाइंड नहीं था तो मुझे याद था। तो आज ना देसी घी भी लेकर आ गए हैं, थोड़ा सा आटा निकाल दिए जल्दी जल्दी आटा सान लेते हैं। और हम इनसे बोले भी कि नाश्ता आप भी कर लीजिए, लेकिन ये बोले कि हम नाश्ता नहीं करेंगे, तो ये बिना नाश्ता किए ही चले गए हैं।
तो जिया चली गई स्कूल और ये भी चले गए ड्यूटी। ये तो पहले ही चले गए थे, जिया अभी गई है और अगरबत्ती जला के ना घर में गए पूरी जगह। और ना बहुत बड़ा वाला गड़बड़ हो गया, अगरबत्ती एक तो यहाँ पे लगा के गए ये लगाते हैं ना तो हमें बहुत टेंशन रहता है। तो अगरबत्ती यहाँ लगा दिए। हाँ जी। हाँ तो क्या हुआ? <laughs> वो भी बताते। पहली बात तो आज है ना, पता नहीं क्यों घर ही से निकलते निकलते काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया था। रात में हम लोग कुछ प्लानिंग नहीं किए थे, क्योंकि रात में वीडियो वीडियो बनाना था, फिर खाना वाना बनाए। उसके बाद सुबह की कोई भी प्लानिंग नहीं किए थे, बस हम लोग उठे जल्दी जल्दी रखते रखते में ना काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया था। ये भी आज नाश्ता करके नहीं गए तो वहाँ पे भी ये लोग नहीं बनाने दिए। बोले ना कि चल के वहीं पे बनाना। तो हम भी सोचे चलो ठीक है टाइम तो है ही तो आज सब लोग सोचे छः बजे ही निकल जाएँगे, लेकिन अब जिया को स्कूल से फिर तैयार वार होने होने में टाइम लग गया। तो किचन देख लीजिए, पहले तो पूरा फैला हुआ है और सबसे बड़ा जो गड़बड़ हो गया कि ये जो रोटी मेकर है ना, ये पहले ही जब हम पूड़ी बेलने लगे ना तो वो टूट गया। ये देखिए पूरा टुकड़े टुकड़े हो गया। रीजन ये है कि ये ना प्लास्टिक बहुत, जैसे कि बहुत पुराना ये रोटी मेकर है ना तो मेरे ख्याल से ना रखे रखे ये खराब हो गया। और जैसे ही पहला ही बस पूड़ी बेलने के लिए ऐसे किए और ये टूट गया। उसके बाद ना जिया को हाथ से पूड़ी बना बना के और तब जाके कहीं दिए हैं। आज वो नाश्ता करके नहीं गई, ओरियो बिस्किट था तो वही वो बिस्किट खा ली और लेके चली गई है। तो चार पूड़ी दे दिए थे कि चलो ठीक है, नाश्ता वहाँ पे कर लेगी। तो ये है, बड़ी गड़बड़ हो जाता है। भगदड़ में जानते हैं, पहली बात तो ये कि प्लानिंग अगर गड़बड़ होती है तब रात में ही कर लिए होते ना तो सुबह इत्मीनान से आए होते तो इत्मीनान से सब कुछ बन जाता। ये है कि सब्ज़ी भी बन चुकी थी, दिखाएँ बैक कैमरा से। ये देखिए आलू परवल टमाटर की एकदम फ़र्स्ट क्लास वाली सब्ज़ी बन गई है। और पूड़ी बना दिए थे तो वो पूड़ी लेके चली गई है, अब अपने लिए पूड़ी बनाना पड़ेगा।
तो सोच रहे हैं कि थोड़ा देर में बनाएँगे, पहले किचन उचन सब साफ़ उफ कर लें और उधर जो बेड वेड है ना तो बेड भी साफ़ करना पड़ेगा। तो आप लोग देखें कि बेड लग गया है। अभी इत्मीनान से दिखाते हैं आप लोगों को राशन ना ये ला के, और हमको बताए नहीं थे, जबकि हम इस बार जो राशन मंगाए थे वो आप लोगों से बताए थे ना कि राशन कुछ एक्स्ट्रा भी मंगाए हैं यहाँ के लिए, लेकिन ये भी ला के यहाँ पे रख दिए। तो क्या क्या राशन है ये भी आप लोगों को दिखाते हैं अभी थोड़े देर में थोड़ा सा हम भी बैठ जाएँ। और बर्फ़ ले आए थे तो बर्फ़ डाल दिए हैं कुल केज में, तब तक अभी थोड़ा सा पानी वानी ठंडा होगा।
तो चलिए काम स्टार्ट करते हैं। सोचे तो थे कि थोड़ा देर ना रेस्ट करेंगे, थोड़ा देर बैठेंगे और उसके बाद करेंगे, लेकिन ना मेरा मन ही नहीं किया। ये हुआ कि घर पूरा फैला हुआ है तो जितना जल्दी हो सके काम वाम करके और फिर इत्मीनान से बैठेंगे। तो ये हैं। तो यहाँ पर आ चुके हैं और सबसे पहले सोच रहे हैं कि जो जो सामान अभी हम लेकर आए हैं वो उठा के अच्छे से रख दे। तो घी वहाँ से लेकर आए थे, क्योंकि घी ना जिया का आजकल पहले उतना घी नहीं खाती थी, लेकिन जब से आया है अमूल घी ना, उसको घी बहुत पसंद आ रहा है। तो दाल चावल के साथ थोड़ा सा खाती है, तो ला के यहाँ पे रख चुके हैं और आटे का पैकेट खोले थे। तो हम सोचे कि लगे हाथ लाओ डब्बे में ना डाल ही देते हैं, जैसे कि जो काम तुरंत तुरंत का हो जाता है ना तो वो हो ही जाता है। फिर पैकेट खुला हुआ है, रखा हुआ है, और वैसे भी हमारा आना जाना लगा रहेगा तो फिर ख़राब होने का ना ऐसे खुले में अब रहे इंसान तो ध्यान भी दे दे, अब नहीं आना जाना है तो पता नहीं क्या हो, इसीलिए उसको ना सोचे कि लाउड डब्बे में डाल देते हैं। और भी जो राशन है उसको भी डब्बे में डाल देते हैं। उस दिन आए थे तो वो जो डब्बा धो के रखे थे ना तो वो सूखा ही नहीं था, तो आज जब आए तो आज पूरा डब्बा एकदम सूख चुका है। तो पहले ये जो आलू प्याज खीरा उरा जो भी लेकर आए थे इसको उठा के ना हम अंदर रूम में रख रहे हैं। चौराई साथ में लेकर आए हैं साग, तो वो बनाएँगे आज दोपहर में, ठीक है। तो ये जो सॉस लेकर आए हैं, ये सॉस ना जैसे आधा तो वहाँ पे बॉटल में भर दिए थे और आधा से थोड़ा सा कम लेकर आए थे, तो इसको इस जो सॉस वाले डब्बे हैं, डब्बा है उसमें ना इसको डाल देते हैं, ठीक है। उसके बाद चलते हैं और स्टूल, और यहाँ पे ना जैसे पहले अगर आप लोग को याद होगा जब मैं क्वार्टर में रहती थी तो यहाँ पे ना एक पीढ़ा हमेशा रखते थे, क्योंकि इसकी जो ऊपर वाले रेक की ना हाइट थोड़ी सी ज़्यादा है, तो यहाँ पे अब ना स्टूल रखना पड़ रहा है क्योंकि पीढ़ा है ही नहीं। जब पीढ़ा ले आएँगे ना तो ये वाला जो स्टूल है इसको भी हटा देंगे। तो जितना भी डब्बा ऊपर रखे थे तो उसको उठना उठा के एक ही बार में ना नीचे रख देते हैं, फिर भर लेंगे, फिर उसके बाद सब उठा के रख देंगे। और सोच ये रहे कि जितना भी पैकेट वाला चीज़ है ना जैसे जो पहले से ही पैकेट में रखा हुआ है, थोड़ा बहुत निकला हुआ है तो उसको भी ना एक ही जार में करके रख देंगे अलग अलग बॉटल में कर करके नहीं रखेंगे। नहीं तो फिर क्या होगा ना कि ज़्यादा चाहिए होगा तो ऐसे पड़ा रहेगा तो पता भी तो रहेगा कि हाँ किसमें क्या सामान है। तो फ़िलहाल यहाँ पे मैदा, चीनी, ये सब जो जो बड़े बड़े जो आइटम है, जो हमेशा यूज़ होने वाला है, जो देख रेख वाला चाहिए, यानी कि दिखता रहे तो वो वाला वो भी रख दे रहे हैं। और उसके बाद फिर जो ये राशन लेकर आए हैं और फिर वो वाला भी राशन रख देंगे और अभी आप लोगों को ना दिखा भी देंगे कि राशन में ना क्या क्या लेकर आए हैं। फ़िलहाल इसे निकाल देते हैं, बाहर निकाल के और फिर आप लोगों को दिखाते हैं। पहले हम भी सोचे कि हम भी तो पहले देख लें कि आखिर आया क्या क्या है तो बहुत बेसिक सा चीज़ें हैं जो
तो ये है राशन जो यहाँ पे ना ये ला के रख दिए थे। तो हम लोग का फेवरेट डाई <laughs> जो अपनी अभी बहुत हेल्प कर देता है। और और शैम्पू का पाउच यहाँ के लिए भी ले आए हैं। मैगी है, मैगी चार पैकेट लेकर आए। ये, और ये देख के तो जिया बड़ी खुश हो गई कि हाँ चलो भैया यहाँ पे भी मैगी का सहारा है। पास्ता मसाला, जबकि पास्ता उस्ता कुछ तो है नहीं यहाँ पे, लेकिन ये पास्ता मसाला ले आए हैं तो यानी अब पास्ता भी ला के रखना पड़ेगा। रिफाइंड एक पैकेट ले आए जबकि आज ही हम एक पैकेट वहाँ से लेकर आए थे, लेकिन अब हमको मालूम नहीं था कि यहाँ पे भी है, नहीं तो नहीं लाते। और ओरियो का तीन पैकेट, चार पैकेट था, एक अभी जिया खा के गई है। और नवरत्न तेल, ये विम बार है, और ब्रश भी ला के यहाँ पे रख दिए। हैंड वॉश का पाउच है, मैगी मसाला है, ये मैजिक वाला, और चाय की पत्ती है, मार्गो है, और अगरबत्ती है, चावल है, और सरसों का तेल, आटा अभी जाके वहाँ खोले ना, अभी आप लोग देखें तो बस।
तो आप लोगों को राशन दिखा दिए और अब सोच रहे हैं ना कि बाथरूम का सामान जो है वो बाथरूम में रख देते हैं और जो अंदर किचन में लेके जाना है उसको अलग लेके जाए, इससे ना बाद में काम मेरा आसान हो जाएगा। तो जो बाथरूम में रखने वाला है वो ला के बाथरूम में अपनी अपनी जगह पे रख देते हैं। और बहुत अच्छा हुआ कि ये ना ब्रश ये ला के रख दिए थे, क्योंकि आज हम ब्रश नहीं लेकर आए थे और इतनी हड़बड़ी में सुबह भागे ना कि ब्रश भी नहीं किए थे, तो अच्छा ही हुआ। यही कहते हैं ना कि जो भी होता है वो अच्छे के लिए होता है। तो बस यहाँ पे चलिए चलिए राशन फटाफट रख देते हैं, काम बहुत ज़्यादा है। और नीचे का ना जो फर्श है वो कितना गंदा लग रहा है ना, जैसे पेंट पेंट है, गंदा क्या है, पेंट लगा हुआ है। और मेरे पास जब भी आ रहे हैं तब से झाड़ू ही नहीं है। और झाड़ू वाले भैया को जो बोले थे ना, तो वो अभी है नहीं, वो कहीं घर गए हैं। और जब उनसे बोल चुके हैं तो अब घर से लाना तो सही नहीं है, इसीलिए इंतज़ार कर लेते हैं एक दो दिन का। तो सारा जो राशन है उठा के यहाँ पे ला के रख दिए हैं और ना समझ में नहीं आ रहा है। बहुत सारा राशन ऐसा भी है कि जो सोच रहे हैं कि अभी हम ना खोले तो उसको क्या करें ना, एक प्लास्टिक में करके और ऊपर में रख देंगे।
इधर नीचे ऊँचे नहीं रखेंगे और ऊपर में उठा के रख देंगे, जब जैसे ज़रूरत पड़ेगा, जो कम वम होगा तो फिर ऊपर से ही ना उतर जाएगा जितना हो सके, क्योंकि अभी यहाँ पे सामान ज़्यादा तो है नहीं। तो मेरा ये है ना कि जितना हो सके जो यूज़ में हो उतना ही सामान रखे, बाकी सब हटा दे, खाली खाली सा रखे। बर्तन भी आप लोग देख रहे हैं कि एकदम ना लिमिट में जितना ज़रूरत है उतना ही लेकर आए। तो राशन सारा रख चुके हैं और उसके बाद यहाँ पे गैस स्टोव ये सब साफ़ कर देते हैं, क्योंकि दो तीन दिन बाद हम लोग आ रहे हैं तो भाई इतने दिन बाद का तो थोड़ा सा गंदा होगा ही। और सुबह इतनी हड़बड़ी में थे ना कि बस जल्दी जल्दी से खाना वाना, जो खाना कह रहे हैं, नाश्ता वास्ता बनाए और उसका लंच वंच तो उतना मुझे टाइम नहीं मिला। तो अभी किचन पूरा क्लीन करके और फिर अंदर जाएँगे, फिर अंदर का बाकी जो जो काम है वो करेंगे, नाश्ता करेंगे, तब तक इधर का किचन का सब सूख जाएगा। तो ये देखिए एकदम चमचमा गया, लेकिन ना इसमें जगह जगह से जैसे पानी थोड़ा सा इकट्ठा हो रहा था तो हम सोचे लाओ इसको अच्छे से एकदम सुखा देते हैं और उसके बाद चलते नाश्ता भी सब हम अंदर ले जा जाके और रख दिए। उसके बाद चलिए ब्रश कर लेते हैं। जब ब्रश आया है तो उसका भैया उद्घाटन भी तो कर लेते हैं। तो यहाँ पे ना मैं सेलेक्ट कर रही थी, दो ही ब्रश लेकर आए, पता नहीं अब ये मेरे और जिया के लिए लाए हैं कि अपने लिए <laughs> मेरे लिए लाए, फिलहाल जिसके लिए भी हो मुझे मिल गया, हम अपना ले लिए, छाट लिए। कलर ब्रश का तो यही होता है कि कलर बस रहे, हमको ये कलर चाहिए, हमको वो कलर चाहिए। आंगन देख लीजिए, आंगन भी गंदा है, उतना गंदा नहीं है लेकिन हाँ थोड़ा बहुत है, झाड़ू लगाएंगे ना तो हो जाएगा। तो ब्रश कर चुके हैं और उसके बाद ना इधर उधर का दरवाज़ा वरवाज़ा एक बार चेक कर लेते हैं और उसके बाद चलिए इत्मीनान से बैठ के ना नाश्ता करते हैं। गए तो थे नाश्ता करने के लिए और ये ना रात की रोटी हम लेकर आए थे, मुझे याद नहीं था, तो पूड़ी नहीं छाने, यही नाश्ता कर लिया।
तो नौ बज चुका है और नाश्ता वास्ता हम कर चुके हैं और अब सोच रहे हैं ना कि ये वाला जो बेड है ना यहाँ पे जो रखे उसको यहाँ पे कर दे। रीज़न ये है कि उधर से ना खिड़की खुली हुई है और लाइट जला के अगर बैठ रहे हैं, क्योंकि नीचे का क्वार्टर है ना तो पूरा दिख रहा है, तो अच्छा नहीं लग रहा है बैठने उठने में भी। और अंधेरे में तो बैठ नहीं सकते, पर्दा लगा नहीं सकते, क्योंकि अगर कूलर चलेगा तो फिर हवा कहाँ से पास होगा। तो इसीलिए सोच रहे हैं कि इसको इधर करके और फिर कूलर को ना घुमा देंगे खिड़की की तरफ और हाफ वाला ना पर्दा लगा देंगे। मुझे थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा है, तो चलते हैं और इधर उधर थोड़ा सा कर देते हैं, ज़्यादा कुछ। और मुझे अगर पहले से पता होता ना कि ये चौकी उकी ले आए हैं तो हम इसका ना चादर वादर ले आते हैं। हम लोग की बात हुई थी कि फोन बज रहा,
तो फ़ोन आ गया था आप लोगों से जैसे कि बात कर रहे थे, तभी तो थोड़ा देर मम्मी से बात की और उसके बाद फिर अपने काम पे लग गए हैं। और ये जो चौकी के बारे में जैसे हम बता रहे थे कि अगर हमको पहले पता होता ना तो घर से हम चादर वादर लेकर आते, पिलो के कवर सब लेकर आते, तो कुछ भी नहीं है, तो फिलहाल जो भी है उसी में काम चलाएंगे। तो ये जो गद्दा उद्दा है, ये गद्दा उद्दा हटा लेते हैं और उसके बाद ना फिर इसको चौकी को हटाएंगे। वैसे चौकी ना चौकी नहीं है, प्लाई है, इसके ऊपर प्लाई लगा है, इसका वेट भी ज़्यादा नहीं है, तो मैं आराम से ईज़िली इसको एक हाथ से भी घुमा उमा सकते हैं। ये है, अब मुझे पहले नहीं पता था, <laughs> नहीं तो जो बिछा हुआ था ना उसको भी नहीं हटाते, साथ में ही उसको खिसका लेते। मुझे लगा ना कि वो हैवी वाला जो चौकी होता है तो ये वो है, तो बस यहाँ पर इसको खिसका के इधर कर देते हैं। और कूलर तो मुझसे हिल ही नहीं रहा था, सुबह हम इनको मना कर रहे थे कि कूलर में ना पानी मत भरिए, हम भर लेंगे हम भर लेंगे, लेकिन नहीं, ये पूरा पानी भर दिए थे और हम कितना भी खिसकाने की कोशिश कर रहे थे ये खिसक ही नहीं रहा था। उसके बाद यहाँ पे ना पानी निकालने की तैयारी हो रही है और ये जो सूट है ये उस दिन धो के और खिड़की पे डाल के गए थे, तो हम सोचे लाओ इसको हटा देते हैं, नहीं तो उधर पानी में ना गंदा भी होगा और भीग भी जाएगा। तो पाइप लगा दिए हैं, कुछ पानी ना पाइप से निकलेगा, बहुत देर इंतजार किए, धीरे धीरे पानी निकल रहा था। उसके बाद ना हम जग ले लिए थे और जग से ना जल्दी जल्दी से पानी खाली कर दिया और उसके बाद कूलर को ना यहाँ खिड़की पे लगा दिए हैं। और ये वाली एक बस एक ही हम लोगों के पास पर्दा था जो कि उस वाले रूम से आया था, और ये थोड़ा सा मोटा है इसलिए इसको हाफ में लगा दे रहे हैं। और ये जो बड़ा वाला पर्दा है इसको ऐसे लगा दे रहे हैं, ये ना थोड़ा सा एसी वाला लुक दे रहा है <laughs> एसी वाला लुक दे रहा है। नीचे का क्वार्टर है ना, लाइट जलती है तो दिखता है और आते जाते लोगों की निगाह पड़े तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा था बैठना भी, तो इसीलिए इसको अच्छे से पूरा ढक दिए हैं और कूलर में ना पाइप लगा दिए ताकि वो पानी भी भर जाए। और तब तक यहाँ पे बिस्तर भी लगा देते हैं। जब ये लोग आए ना घर में तो देखे कि अरे जगह चेंज हो गया, तो इन लोग को ना ये वाली जगह ज़्यादा पसंद आई। मुझे भी ये जगह ना थोड़ा सा मैं पहले से ही प्लानिंग कर लेती हूँ, जैसे कि रूम वूम देखते हैं ना तो उसके बाद ये होता है कि यहाँ पे बेड लगाएंगे, यहाँ पे ये लगाएंगे, तो मेरे दिमाग में चल रहा था कि बेड यहीं पे लगेगा, लेकिन ये नहीं पता था कि हाँ बेड आ भी चुका है। तो ये देखिए पूरा चादर वादर सेट कर चुके हैं और जैसा कि बताया कि पिलो का कवर था ही नहीं, हम लाए ही नहीं थे, तो यहाँ पे ऐसे ही लगा दिए हैं। और फिर जब आएंगे ना और चादर लेना है, अब तो चादर लेंगे, बहुत दिन हो गया चादर, और सारा जो चादर है ना वो एकदम रंग भी उड़ गया और कुछ कुछ तो ऐसा है कि चादर फट भी गया है। घर में ना फटा हुआ चादर कभी नहीं लगाना चाहिए।
और उसके बाद चलते हैं, अब पोछा लगा लेते हैं। अभी तो रूम धोए थे, जब पाइप लगाए थे ना, तभी हम रूम धो दिए थे, क्योंकि मेरे पास झाड़ू वाड़ू कुछ था ही नहीं। लेकिन ना यहाँ पे इस साइड में थोड़ा सा पानी इकट्ठा हो जाता है और नहीं अगर पोछा लगा के सुखाइए ना तो वो वैसे ही रहता है तो झाड़ू या मॉप ऐसे अब लाना ही पड़ेगा, मजबूरी हो गया है। तो यहाँ पे पोछा दो तीन बार जा जा के धो धो के उसका पानी निकाल निकाल के ना और फिर सुखा दिए हैं, पंखा चालू कर दिए हैं तो थोड़ा देर में वो सूख ही जाएगा। तो बस पोछा लगा दिए हैं पूरे घर में, देखिए पानी डाल के ना अच्छे से एकदम धो दिए नहीं तो ना ऐसे पैर ही पैर लगता है और छाई भी तो एरिया जैसे है ना तो छाई वाली है। तो बस यहाँ पर पोछा ओछा लग चुका है और अब जाके मेरा कहीं आधा काम कंप्लीट हो गया। अभी मुझे और कुछ भी काम नहीं करना है। तो अब सोच रहे थे कि बस इधर ना हैंड वॉश करके और नहाने के लिए चले जाते हैं, लेकिन ऐसा हो ही नहीं सकता कि हम जो सोचे जो वो हो जाए। तो आए थे हैंड वॉश करने के लिए और ये चल ही नहीं रहा था। उस दिन भी आए थे ना तो भी नहीं काम करा था, तो हम सोचे कि ठीक है इत्मीनान से इसको बनाने की कोशिश करेंगे, लेकिन सब चीज़ सही था और गड़बड़ी कहाँ था मेरे हस्बैंड <laughs> हुआ ये ना, ये वाला जो हैंड वॉश का बॉटल थी ना, ये हम लोग के पुराने वाले घर में वहाँ पे रखा हुआ था।
ये जो
तो जब मेरे ख्याल से ना हैंड वॉश का वो ख़त्म हो गया होगा तो ये थोड़ा सा दिमाग लगाए कि जितना भी साबुन वाबुन का टुकड़ा था ना ये इसमें डाल दिए थे और पानी डाल दिए थे। अब उस समय पता नहीं काम किया कि नहीं किया। अब जैसे जैसे वो सूख गया ना तो ये काम ही नहीं कर रहा था, पूरा ब्लॉक कर दिया था। तो इसको अच्छे से पूरा खाली किए हैं पानी डाल डाल के, फुला फुला के। और उसके बाद ना रॉड से जैसे कि वो वायर जो होता है ना उससे करके इसके जो पाइप है उसको भी साफ कर दिए हैं। और अब इसमें हैंड वॉश का जो पाउच है उसको फिल कर दिए। हैंड वॉश तो ज़रूरी है आते जाते ना सब कुछ करने के लिए, भाई हाथ वाथ धोने के लिए। और जब ऐसे रिफिल करिए ना तो इसका जो झांस है वो बहुत तेज लगता है, नाक वोक पे चढ़ जाता है। तो मुझे अधिकतर है कि मैं कहीं पे भी रिफिल जब भरती हूँ ना तो उसके बाद हमको खांसी उसी आ ही जाता है। और भरने के बाद भी ये अभी तक नहीं काम कर रहा है क्योंकि थोड़ा सा वो था और थोड़ी देर बाद ना फिर ये काम करने लगा। एक दो बार करते करते कोई भी चीज़ के जब हम पीछे पड़ जाते हैं ना तो वो काम हो ही जाता है। तो थोड़ा सा मेरा टाइम इसमें वेस्ट हो गया, लेकिन कोई नहीं, चलिए अब जुगाड़ हो तो गया। उसके बाद हम सोचे ना कि जितनी भी फोटो वोटो थी तो हम सोचे कि लाओ बच्चों का लगा देते। पूरा रूम खाली खाली सा लग रहा था। उधर खिड़की पे फ्लावर भी लगा दिए, फ्लावर उस दिन धो के गए थे तो वो सूख गया था तो उसको लगा चुके हैं। उसके बाद उधर भी नहीं ठोकाया कील, तो अब हम सोचे चलो खाना ही बना देते हैं, दाल चढ़ा के, और उसके बाद फिर हम नहाने के लिए जाएंगे। तो जब तक नहा के आएंगे उतने देर में ना दाल यहाँ पे बन जाएगी। तो सूट वूट वो घर से लेकर नहीं आए थे क्योंकि उस दिन जो धो के यहाँ पे गए थे वो था ही, तो इसीलिए हम इस बार बेफिक्र होके चले आए थे।
उसके बाद चलिए दाल वाल धो लेते और दाल ना बहुत थोड़ी सी बना रहे सिर्फ़ अपने लिए और जिया के लिए। और जिया भी उतना दाल खाती नहीं है तो बस थोड़ा सा बना लेते हैं, क्योंकि फिर क्या होता है ना, जब खाना बच जाता है तो फिर इसको लेके जाने वाला भी एक तो झमेला रहता है कि सब पैक करो, फिर वहाँ लेके जाओ, नहीं तो फिर तो खराब ही हो जाएगा और वहाँ पे रहेगा तो कोई ना कोई खा ही लेगा रात में। तो यहाँ पर ये है। तो चलिए हल्दी नमक डाल देते हैं और धीमी आँच पे ना चढ़ा के और चलते हैं, अभी नहा के आते हैं। और यहाँ का जो है ना पानी इतना जैसे कि ठंडा भी नहीं आता है और गर्म भी नहीं आता है। और हम लोग के वहाँ वाला तो पानी जो टंकी में से आता है ना तो <laughs> खौलता हुआ आता है, ठंडी में एकदम ठंडा आता है और गर्मी में एकदम खौलता हुआ आता है। तो बस हम नहा चुके हैं और जो सूट पहने थे उसको सूट ना धो भी दिए। लगे हाथ यहाँ पे साबुन वाबुन सब था ही, वॉशिंग मशीन तो है नहीं, तो यहाँ पे ना सूट धो के और डाल देंगे तो फिर जब आएँगे तो यहाँ पे सूट रहेगा, नहीं होगा तो एक सूट और लेकर आएँगे। ये वाले सूट का ना पूरा रंग ही उड़ गया है पूरा, तो अब ना पहनने का मन नहीं करता। लेकिन जो सूट खरीद के लाए थे, अभी अगर आप लोगों को याद होगा कि रमजान से पहले हम सूट खरीदने गए थे, मॉल वाले भी ना इतना ठगते हैं, इतना ठगते हैं कि समझ में नहीं आता, जबकि हम अच्छा खासा प्राइस वाला सूट लिए थे, जैसे कि कुर्ती लिए थे डेली वेयर वाले में, लेकिन ना सारी कुर्ती क्या हुआ कि सिर्फ उसकी हाइट ही कम हो रही है, और जैसे जितना धो रहे हैं ना तो उसकी हाइट अपने आप चढ़ती <laughs> चली जा रही है। सिर्फ इस वाली कुर्ती की नहीं बात कर रहे हैं, जितनी भी कुर्ती लिए थे ना मेरे ख्याल से सब एक ही ब्रांड का ही था, तो इसीलिए धोने के बाद ना सारा खराब हो गया, तो अच्छा नहीं लग रहा है। जबकि साइड वाइड से कुछ नहीं है, साइड में सब कुछ सही है, सिर्फ उसकी जो लेंथ है ना वही कम होती जा रही है। तो चलिए कोई नहीं, अब क्या कर सकते हैं, तो यही दुनिया है। आजकल ना भरोसा लायक कोई भी नहीं है, समझ में नहीं आता कि शॉपिंग आखिर करे तो करे कहाँ से। और अगर आप लोग को कुछ होगा आइडिया तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि मुझे ना सस्ती बढ़िया कुर्ती कॉटन वाली कहाँ से मैं ले लूँ। फिलहाल यहाँ पे बाल ओल झाड़ के और नारियल तेल लगा लिए हैं मुंह में, क्योंकि आप लोग को पता ही कि मेरी स्किन ना बहुत ज़्यादा ड्राई है, तो मॉइस्चराइज़र हम लेकर नहीं आए थे हड़बड़ी में, तो जिया नारियल का तेल लेकर आई थी, तो वही हल्का सा हाथ और मुंह में लगा चुके हैं। उसके बाद दाल ओल तो बन ही गया, उतने देर में जब तक वो सीटी खुलेगा उतने देर में चौराई को छाट लेते हैं, क्योंकि यही है जो झमेला साग वाग में क्या होता है ना, छाटने उटने वाला ही झमेला ज़्यादा रहता है। लोग सुने कि कोयल की आवाज़ जब यहाँ पे खाना बनाते हैं ना इतना अच्छा लगता है। सुबह के टाइम भी अगर आप देखेंगे तो ये लोग ऐसी कोयल कू कू करती रहती है तो अच्छा लगता है। उसके बाद आ चुके हैं जो साग है उसको छौंकने के लिए, तो कढ़ाई चढ़ा चुके थे, सरसों का तेल डाले, जैसे ही गर्म हुआ इसमें प्याज और हरी मिर्च डाल दिए। उतने देर में एक बार ना चौराई को धो के और रख देते, क्योंकि चौराई पालक ये सब साग वाग जो होता है ना इसमें मिट्टी बहुत ज़्यादा रहता है, तो आपको दो तीन बार तो धोना ही पड़ेगा, नहीं तो आप खा ही नहीं सकते। मिट्टी इतना मुंह में खचर खचर करता रहता है ना, फिर मन खराब हो जाता है।
तो बस यहाँ पे जिसमें हम आटा साने थे वो खाली किए थे तो इसी में ही चौराई को धोएँगे, एक दो बार धो देंगे ना तो इसकी जो मिट्टी है वो नीचे बैठ जाएगी और एक एक करके जैसे थोड़ा थोड़ा करके धोइएगा तो जिससे कि मिट्टी ना नीचे बैठ जाए, यानी कि गहरे बर्तन में हमेशा साग को धोना चाहिए। तो थोड़ा सा धो के इसमें डालें, फिर वो जो पानी है उसको फेंक देंगे, फिर दूसरा पानी लेंगे और फिर जो पालक है, अरे पालक नहीं है, चौराई है, इसको धो के ना और फिर डाल देंगे। इसमें हरा और लाल दोनों वाला चौराई है, एक नहीं है है सेम जो साग है, लेकिन बस ये है कि रंग का थोड़ा सा अंतर है। तो दाल तो बन ही चुका है तो इसको ना लगे हाथ ना फ्राई भी कर देते हैं। तो इसमें डालेंगे थोड़ा सा घी जब घी लाए हैं तो आज घी से ही फ्राई कर ले, वैसे तो हम सरसों के तेल में ही कर लेते हैं। और थोड़ा सा इसमें जीरा डालेंगे और लहसुन डालेंगे और कुछ भी नहीं डालेंगे। पहले जैसे था कि प्याज और सब कुछ डाल ओल के तो जो झटपट वाला रहता है और साग के साथ हमेशा ना लहसुन का जो बघारा हुआ जो दाल होता है ना, वो अच्छा लगता है। तो बस यहाँ पर मैं दाल को फ्राई कर दी हूँ और उसके बाद इसी कुकर में चावल को भी चढ़ा देते हैं। लगे हाँ जल्दी जल्दी मेरा खाना भी बन जाएगा और जिया के ना आने का भी टाइम हो रहा है। तो ये भी था कि खाना बन के थोड़ा सा ठंडा हो जाए, एकदम खोलता खोलता गर्मी के टाइम में ना खाना नहीं अच्छा लगता। और यहाँ पे ना उतना तो पता भी नहीं चल रहा है कि गर्मी, जबकि हम लोग के घर पे गर्मी पता चलती है, लेकिन यहाँ पे ना नीचे का क्वार्टर है ना और ऊपर में एसी भी लगा है। <laughs> तो शायद एसी का हवा ना कहीं कहीं से आ रहा है तो बड़ा ठंडा लगता है अच्छा लगता है। पंखे में भी ना आप आराम से सो सकते हैं। तो चावल का जो पैकेट है उसे भी खोल दीजिए, जबकि चावल हम लेकर आए थे उसी दिन, लेकिन हम सोचे कि चलो जब चावल है तो इसको ही खोल देते हैं। तो चावल धो लिए हैं और धो के एक तरफ चढ़ा देते हैं। तो बस अभी सब चीज़ बन जाएगा, लेकिन अभी मेरा चौराई का भी ना भुनने में टाइम लगेगा, क्योंकि ये पानी छोड़ देता है, फिर इसका पानी सुखाओ, फिर भूनो, और जितना अच्छा आप ना कोई भी साग भुनेंगे उसका टेस्ट ना उतना अच्छा आता है। तो धीमी आंच पे अभी मेरे पास टाइम था तो इसीलिए दाल चावल सब कुछ रेडी हो चुका है और उसको छोड़ देंगे थोड़ा देर ठंडा होने के लिए। और ये जो चौराई है इसको इत्मीनान से धीमी आँच पे भूनते रहेंगे और फिर चलेंगे। जिया का भी वेट करना है, ध्यान न लगा रहता है क्योंकि बाहर धूप बहुत तेज है और आती है। वैसे तो इसकी फ्रेंड व्रेंड भी इधर की है तो सबके साथ में ही आती है। तो ये देखिए, और इधर ना एकदम सन सन्नाटा है, कोई भी आपको शोर नहीं मिलेगा, सिर्फ आपको कोयल की कुहू कुहू ही समझ <laughs> में आएगी और कुछ भी नहीं है। बाहर का जो एरिया है इसको भी ना साफ करना है और मेरा मन है कि यहाँ पे भी कुछ प्लांट व्लांट लगा दिया जाए। फिलहाल ये देखिए जिया आ चुकी है और हम यहीं पर आगे ही बैठे हुए थे और इसका मुंह बना हुआ है क्योंकि आज ना इसको पता नहीं कि वो पेट में बोल रही थी दर्द होगा, होगा ही जब नाश्ता करके नहीं जाएगी, जबकि हम पूरी छान चुके थे, बोले कि खा ले बेटा खा ले बेटा, लेकिन खा के नहीं गई थी, सिर्फ ओरियो बिस्किट खा के गई थी। तो इसके लिए यहाँ पे ना नींबू पानी बना रहे थे।
कि चलो आई है धूप से और पेट में भी दर्द है तो नींबू पानी से थोड़ा सा आराम मिल जाएगा, थोड़ा देर लेट लेगी और उसके बाद फिर हम लोग खाना खाएँगे। तो यहाँ पे देखिए बैग वो फेंक चुकी है और ड्रेस भी अपना चेंज करके और आ चुकी है। हड़बड़ी में निकली ना तो ये स्टॉल लेना ही भूल गई थी तो मेरा जो दुपट्टा है जो हम धो के अभी डाले तो वो सूखेगा ना तब ये लेगी। तो यहाँ पे यही सब बात हो रहा था इसके पेट उट का और इसको ना यहाँ पे इतना अच्छा लग रहा था, बोली मम्मी बहुत ठंडा है, आज रात में भी यहीं पे सोएँगे। तो वही हम लोग हँसी मज़ाक अपना कर रहे थे। और कुलकेज का जो पानी है ना, जैसे एकदम सुबह ही इसमें बर्फ़ डाले थे साढ़े छः बजे, लेकिन ना एकदम पानी ठंडा ठंडा सा था और भर दीजिए ना तो सारे दिन के लिए फुर्सत हो जाता है क्योंकि फ्रिज तो है ही नहीं। तो बस अब चलते हैं दोनों माँ बेटी, थोड़ा देर में खाना खाएँगे और कूलर चालू कर दियो। जैसे ही कूलर चालू हुआ तो जिया को तो बड़ा अच्छा लग रहा है।
ढूंढ रही थी कब्बे से, ये लो, ये आटा सना हुआ इसको भी डाल दो। हो गया। तो अब हम लोग जा रहे हैं वहाँ अरे घर की चाबी तो यहीं पे छोड़ दे रही थी। साढ़े चार के लगभग हो रहा है। इधर बेड वेड सब कुछ ठीक कर दिए हैं और कूलर तो चला ही नहीं क्योंकि पंखे में ही ना इतना ठंडा लग रहा था कि चादर ओढ़ ओढ़ के सब लोग सब लोग बैठे थे और बर्तन वर्तन सब धो दिए हैं। सूट धोए जो थे ना वो दरवाजे पर डाल दिए हैं। कल जब आएँगे तो सूख जाएगा। और एक चीज़ ले लेते हैं, बर्फ़ ना, इसमें बर्फ़ जमा के लेकर आए थे। कल फिर लेके आना पड़ेगा। और जिया का लंच बॉक्स भी यहीं पे धो के और रख दिए हैं ताकि सूख जाएगा। कल तो हम लोग को यहीं पर आना है। और आप लोग चाह रहे थे कि किचन का टूर तो किचन का टूर ऐसे ही अभी दे दे रहे हैं। फिर बाद में ना कभी थोड़ा सा और वो काम हो जाए, उसके बाद अभी और काम होगा। फ़िलहाल ये लोग बाहर निकल गए हैं। हम चले, जिया का ड्रेस भी ना यहीं पे रख रहे हैं। हाँ मैडम, ये लो इसको भी डालो, ये बाउल, ये बर्फ़ वाला। ये बर्फ़ इसमें लेकर आए थे ना। चलो ताला कौन बन नहीं।